जनता जो है वो केवल लालू जी और नितीजी के साथ है और आपको हम बता दें राश्टिय अध्यक्ष जी ने हमको शिखाया है कि विवेक और ध्यर भी मजबूती है ताकत है हम लोग भैर है रखने वाले लोग है विवेक काम करने वाले लोग है और इनकी साधिशों का हम सब लोगों को पता है कि भाजपा जो है कि यह क्या करेगी क्या नहीं करें अब जाती जंगर्ना के बाद एक अजेंडा जो है बीजेपी माइंडशेट की जो मीडिया है पकड़ी हुई है भाई पकड़ी हुई है हम मानते हैं कि ठीक है कि देश का सबसे पवित्र आप किताब कह लिजिए गरंद कह लिजिए देश किसे चलता है मेरा मानना है कि देश का जो सन्विधान है वो सबसे पवित्र किताब है और देश जो है सन्विधान से चलता है और इस सन्विधान में सब को अजादी है कि भाई अपनी बात वो रख सके लेकिन सन्विधान ये भी बताता है कि यहां हर धर्म का मान और सम्मान किया जाना चाहिए तो हम लोग हर धर्म का मान और सम्मान करते हैं इसमें कोई किसी को कोई कन्फूजन होने वाली बात नहीं है कौन क्या कहता है नहीं कहता है हम लोग इन चीजों पर जो है ज्यादा गौर नहीं करते हम लोग मुद्दे की बात करते हैं मुद्दा क्या है सिख्षा मुद्दा क् महенगाई है लोग आगे बढ़ें यe हम लोग की बात होनी चाहिए चर्चा इस पर होनी चाहिए लेकिन आजकल देखने की चाहिवाई ना बेडोज का इस पर को चर्चा क्यूं कि भाजपा का अजंडा हम लोग शुवी से क्या बोलते हैं हिंदू मुस्लिम मंदिर मजजित पाकिस्तान कश्मीर फिर वहीं आगे बिहार को लेकर करके एक बड़ी तैयारी चल रही है कि इसी पर रखा जाए बीजेपी के कुछ शिर्ष नेता है थे नहीं आए एक दो यहीं ट्रेइणि देंके गये हैं यहां जो विजेपी शासे रखते हैं या वीजेपी माइंड़ेट की मीडिया है लोग लगे होएं कि कैसे हो कुछ हो जाए हो जाए इन लोगों को पता नहीं है कि कुछ भी लोग कर ले महागड़ बंधन जो है वह ठूटेने का सवाल ही पैदा नहीं होता है अब बताई तरह तरह की बाते चलाई जारी है मार्केट में तो हम लोग सब लोग जान रहे हैं कौन है लालू जी है नितीज जी है उन्होंने महागर बंदन बियानबीडों के साथ है क्या कोई लोग तो किया क्या जाया हम्याइब्य। बुद्धा क्या होना चाहिए यह कोई मुद्धा है और इसे कितना भी लोग को थोड़ी बहुत मांसिक संतुष्टी मिल गई होगी कि बहुत चलो बड़ा बड़िया लाइन पकड़ाया है यही मौका है तो सब लोगों को पहचाना जाता है जानते हैं कुछ होने वाला नहीं है कितना भी लोग एड़ी अलगा करके भासन दे ब्यान के दे आप लोग लोग सब लोग जान रहे क्या हो तो इस पे नहीं अभी यह चल रहा है बात सुन लो अभी डिस्कोर्स चला जाएगा इस पर हिंदू-मुसल्मान पर फिर आएगा डिस्कोर्स कुछ दिन बाद पता चलेगा कि इडी जो है फिर से आगे तेजश्री के पास बड़ा संपत्ति है फिर से जाच होगी फिर केस होगा फिर मुकरदमा होगा अरे इस तक जानते हैं लोग कहला चिंता करते हैं हम लोगों का काम है जिस कमिटमेंट के साथ सरकार में आए हैं लोगों को 10 लाख रोज चल रहा है अलोग करें अलोग के हां बात करते थे की इस को मार जी को उपर राश्ट पति बनाना है इस तरह की जानवे निन Integrity मंत्री बनाया जाएगा आएकि था पौर आपलोग स्व लोग जानवरे हैं कि इसमें BJP Mindset के जो लोग हैं यह इस तरह का साजिश करने लोग तो हम लोग नितीजी महागेटबंदन जब से बढा हैं तब जो हम लोगों का उद्देश जो है महागेटबंदन सरकार लगतार नौकरी और जातिचन घंडा जो हम लोगों काम कर रहे हैं तो फिर से यह लोग साजिष रचने और साजिष रचने में यह लोग क्या क्या करें 》भे मख्यमंत्री और हम लोग अच्छी तरीके से जानते हैं और कौन-कौन लोग हैं कि इसमें भी हम लोग अच्छे से मुख्यमंत्री जी हम लोग पहचानते हैं आप देखिएगा कि महागडबंधन के दो शीर्ष नेता है आदंदे लालू परशाद जी आदंदे नितीश कुमार जी और शीर्ष नेते तो हम लोग सब लोग मिलकर के महागडबंधन हम लोगों न कि बिहार की जनता वान जीर्ष के साथ है और नितीजी के साथ मोटों जो बैान बीक्षा सीट है जो चर्षित आजके और रक हैं उसके सथ जंता थोड़ी ना हैं जनता जो है वह केवल लालू जी और नितीशी के साथ हैं और आपको हम बता दें राश्टिय अध्यक्ष जी ने हमको शिखाया है कि विवेक और ध्यर भी मजबूती है ताकत है अब लोग धेर रखने वाले लोग हैं विवेक से काम करने वाले लोग और इनकी शाजिशों का हम सब लोगों को पता है कि भाजपा जो है क्या करेगी और जाती जंगन्ना के बाद एक अजेंड़ जो है बेज़ेपी माइंड़ेट की जो मीडिया है पकड़ी हुई है भाई सोम बानते हैं कि ठीक है कि तेश का सबसे पवतर किया कि आप किताब कहले जए ग्रअध कि 9 किस से चलता नए शुक् miraculous सभु परुटर किताब है और देश जो है सवीधान से चलता है और सवीधान में सबको सजाधी है कि आपनी बात रख सके लेकिन इसो भी बताथ है यहां हर धर्म का मान kiedy क्या जाना चाहिए तो हमढ़र धर्म का, मान उसमान करते हैं, इसमें कोई किसी को कोई confusion होने वाली बात नहीं है, कौन क्या कहता है, नहीं कहता है, हम लोग इन चीजों पर जो है ज़्यादा गौर नहीं करते हैं, हम लोग मुद्दे की बात करते हैं, मुद्दा क्या है, मुद्दा क्या है, मुद्दा क्या ह है लोग आगे बढ़ें यह हम लोगों की बात होनी चाहिए चर्चा इस पर होनी चाहिए लेकिन आजकल देख रहे हैं कि चर्चा भाईया ना मेंगाइस ना बेरोजगारी इस पर कोई चर्चा क्यों नहीं कर रहा है तो हम लोग तो सन्विधान को मानने वाले लोग हैं और य जिंदू मुस्लिम मंदिर मस्ज़ित पाकिस्तान कश्मीर फिर वहीं आगे बिहार को ले करके एक बड़ी तैयारी चल रही है कि इसी पर रखा जाए कि बीजेपी के कुछ शिर्ष नेताय थे नहीं एक दो यहीं ट्रेइनिंग देके गये हैं यहां जो बीजेपी शासित यह भी लोग हैं बीजेपी विश्वास रखते हैं या बीजेपी माइंड़ सेट की मीडिया है लोग लगे वह हैं कि कैसे कुछ हो जाए हो जाए इन अब बताई तरह तरह की बाते चलाई जा रही है मार्केट में तो हम लोग सब लोग जान रहे हैं कौन है कौन है लालू जी है नितीज जी है उन्होंने महागरबंदन मनाया लोग किसके साथ है ब्यानबीरों के साथ है क्या कोई लोग तो ब्यानबीर के साथ कोई नेता के स आथे लोग तो एक बात समझ जाई कौन क्या कह रहा है नहीं कह रहा है इसमें क्या बुद्धे की बात कीजिए नहीं बुद्धा क्या होना चाहिए यह कोई मुद्धा है और इसे कितना भी लोग को थोड़ी बहुत मांसिक संतुष्टी मिल गई होगी कि भाई चलो बड़ा बड़ीना लाइन पकड़ाया है यहीं मौका है तो सब लोगों पहचाना जाता है जानते हैं कुछ होने वाला नहीं है कितना भी लोग एड़ी अलगा करके भासन दे ब्यान के दे आप लोग कुछ लोग सब लोग जा कि पता चलेगा कि एडी जो है फिर से आगे ते जाशी के पास बड़ा संपत्ती है फिर से जनाच होगी फिर केस होगा फिर मुकदमा होगा और इससद जानते हैं लोग कहला तो चिंटा करते हैं हम लोगों का काम है जुस कमिटमेंट के साथ सरकार में आए हैं लोगों का 10 पाख रोजगार देनाड़ का वह हम लोग दिलाएंगे अच्छा काथ सेंसर्स को